Hello दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करूंगा आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे। आप लोगों ने ये बात तो सुना ही होगा कि जो भी लोग कतार होकर ट्रैवल कर रहे हैं उनको 5000 Qatar Riyal लेके जाना पड़ रहा है, वो चेक किया जा रहा है। क्या है इसकी हकीकत, आइए इसका पूरा डिटेल मैं आप लोगों तक बताता हूँ। जो मैंने एक बंदे से बात किया जो कतार होके इस वक्त ट्रैवल कर रहे हैं। दोस्तों ये बात बिल्कुल सही है कि कतार अगर आप जा रहे हो तो आपके पास 5000 Qatar Riyal होना चाहिए, या फिर जो भी करेंसी में आपके पास मनी है उसका वैल्यू 5000 Qatar Riyal तक होना चाहिए। बेहतर है अगर आपके पास Qatar Riyal में मनी है या फिर USD में है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपके पास कैश ही होना चाहिए 5000 तभी वो आपको अलाउ करेंगे। अगर आपके पास आपके कंट्री का करेंसी है जिसका वैल्यू 5000 Qatar Riyal है तो भी आपको कोई इशू नहीं होगा। इंपॉर्टेंट चीज़ और दोस्तों, अगर आपके पास क्रेडिट डेबिट कार्ड है तो वो वहाँ पे कंसीडर नहीं कर रहे हैं, वो सिर्फ प्रूफ देख रहे हैं कि आपके पास है या नहीं। अगर आपके पास कैश है तो वो कैश भी चेक करेंगे। इसके अलावा कोई भी प्रूफ अगर आप दिखा पाते हो कि आपके पास 5000 Qatar Riyal वैल्यू का अमाउंट है तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर आपके पास नहीं है तो मैं भी आपको वो ट्रैवल के लिए अलाउ नहीं करे। एक बंदे के पास सफिशियंट अमाउंट नहीं था तो उन्होंने उसको अलाउ नहीं करा, उनको डिपोर्ट करने का बात कहा। तो मेक श्योर करिए जो भी लोग कतार होकर ट्रैवल कर रहे हैं 5000 Qatar Riyal का वैल्यू का अमाउंट आपके पास ज़रूर रहे। अब रही बात ये चेक कब होगा, तो जब आप इंडिया से जाओगे तो इंडिया के टाइम तो उतना स्ट्रिक्टली चेक नहीं किया जा रहा, वहाँ पे सिर्फ आपसे पूछा जा रहा है कि आपके पास 5000 Qatar Riyal अमाउंट है या नहीं है, वहाँ से आप इजीली निकल लोगे। लेकिन जैसे ही आप कतार एयरपोर्ट में पहुँचोगे वहाँ पे इमिग्रेशन के टाइम आपसे पूछा जाएगा कि आपके पास 5000 Qatar Riyal है या नहीं है। उस टाइम आपको वो प्रूफ करना पड़ेगा कि आपके पास है। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट चीज़ मुझे जानने को मिला दोस्तों, कतर जाने के बाद वहाँ पे जब आपका PCR test लिया जाएगा, कतार का सिम खरीदना मैंडेटरी है, वहाँ आपको कतर का सिम लेना पड़ेगा। तो ये सब के लिए आपको कैश की ज़रूरत पड़ेगी Qatar Riyal में, तो आप Qatar Riyal अपने पास लेके जाओ, आपके लिए बेस्ट रहेगा। इसके अलावा एक रूमर्स चल रहा था कि 10 डेज़ का क्वारंटाइन अब सबको रहना पड़ेगा जो भी लोग कतर होकर ट्रैवल कर रहे हैं। ये बिल्कुल गलत है दोस्तों, ऐसा रूल बिल्कुल भी नहीं है। जो भी लोग वैक्सीनेटेड हैं उनके लिए कोई क्वारंटाइन अभी तक नहीं है कतर में। ये जो तीन चीज़ मैंने बताया आप लोगों को, ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों को जानना। इसके अलावा जो भी रिक्वायरमेंट्स है कतर से होकर ट्रैवल करने का, वो पूरा जानकारी लेके जाइए, जो भी गाइडलाइन है वो फॉलो करके जाइए। आप अवेयर रहेंगे तो आपको कोई इशू नहीं होगा। उम्मीद करूंगा ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रही। शेयर करिए अपने दोस्तों तक जो लोग कतर होके इस वक्त ट्रैवल कर रहे हैं, ताकि उनको कोई दिक्कत ना हो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.